किसे भी डेवलपर के लिए सर्चिंग स्किल होना बहुत जादा इंपोर्टन्ट होता है ऐसा कभी भी नहीं होता कि हमें कभी कोई एरर ही ना आए या फिर हमें कभी कोई कोई कोडिंग प्रॉब्लम सर्च ही ना करना पड़े जो फ्रेशर्स है उनके सामने अगर कभी कोई कोई कोडिंग प्रॉब्लम या फिर कोई एरर आ जाए तो वो क्या सर्च करूँ, कौन सा सोलुशन यूज़ करूँ इसे में कन्फ्यूज हो जाते है तो इसलिए फ्रेशर्स को सर्चिंग स्किल इंब्रू करना और भी ज़ादा इंपर्टन हो जाता है तो अब क्वेशन ही आता है कि हम सर्चिंग स्किल को इंब्रू कैसे कर सकते हैं हमने इसे 4 पويंट्स में डिवैड किया है इसमें fourth वाला point सबसे ज़्यादा important है बट उसके लिए पहले हमें first three points को समझना ज़रूरी है Suppose हमें एक client testimonial UI बनाना है जो कि slider में एक के बाद एक scroll होता रहे यही पर आता है point number one जब भी हमें कोई problem solve करने के लिए दिया जाए या फिर कोई requirement दी जाए तो हमें simply एक pen and paper लेना है और पूरी details note down कर लेनी है जैसे कि अभी हमें client testimonial UI बनाना है तो उसके लिए हमें क्या-क्या दिखाना है जैसे कि client name, image, testimonial message and so on यह सारी चीज़े हमें pen and paper में यानि कि paper पे note down कर लेनी है इससे क्या होगा कि हमारे पास पूरी detail information आ जाएगी इससे हम कभी कोई point मिस नहीं करेंगी तो अब हमारे पास पूरी detail information तो आ गई बट हम इसका exactly क्या करेंगे तो इसे जानने के लिए अब हम चलते point number 2 की तरफ अगर हमें proper sentence पता नहीं है कि हमें exactly क्या सर्च करना चाहिए तो जो हमने notebook में detail लिखी थी तो उसमें से कुछ word pick करने है और Google पर सर्च करने है जैसे कि हमें client testimonial slider बनाना है तो हम सर्च करेंगे testimonial slider HTML CSS क्योंकि हमें UI बनाना है तो हम UI तो HTML और CSS से ही बनाएंगे तो जब हम सर्च करते है तो Google हमें कुछ suggestions देता है तो हम उसे भी use कर सकते है तो यहाँ पर हमें बहुत सारे search results आ गए तो हम उनमें से 15 plus awesome CSS testimonial slider वाली जो website है इस पर अगर हम जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर different types के slider इन्होंने दिये है और सभी के निचे demo and code यह दो options है तो यहाँ पर अगर हम demo पर click करेंगे तो यह slider हमें कैसे दिखाई देगा यह समझाता है और फिर हम उसे use कर सकते है तो ऐसे ही यहाँ पर different types के slider है तो जो हमें पसंद आ रहा है अच्छा लग रहा है उसे हम use कर सकते है जरूरी नहीं है कि हमें सभी websites में यही pattern दिखाई देंगे कुछ website में एक ही example को उन्होंने explain किया होगा तो यह सारी चीज़े हमें ध्यान में रखनी है तो अब हमें कोई problem solving या फिर कोई requirement दी जाए तो उसे कैसे search करना यह तो समझ आ गया बट अगर हमें कोई error आए तो यही पर आता है point number 3 अगर हमें कोई error आ रहा है और वो हमें समझ नहीं आ रहा है तो हमें simply उस error को copy करना है और Google पर search करना है और फिर stack overflow के website पर जाना है बहुत सारे ऐसे errors होते हैं अल्मूस्ट सभी को आते हैं और stack overflow पर उनका solution भी होता है stack overflow यह एक ऐसा platform है जहाँ पर coding related सारे question and answers होते है इसमें लोग अपने question और error पोस्ट करते हैं और जिनको उनका solution पता है वो solution पोस्ट करके help करते हैं तो हमें simply उन solution को try करके देखना है जैसे कि अभी हमने यहाँ पर Google पर search किया है एक error related error और वहाँ से हम stack overflow पर आये हैं तो यहाँ पर अगर आप थोड़ा नीचे स्क्रोल करोगे तो यहाँ पर आपको solution दिखाए देगा तो यह solution हमें simply समझना है और try करके देखना है बट कभी-कभी जब हम solution धुन रहे होते हैं तब हम multiple solution देखकर confused हो जाते हैं and exactly कौन सा solution यूज़ करना चाहिए यह समझ में नहीं आता है तो simply हमें जो समझ आ रहा है वो solution को use करके देखना है जैसे कि यहाँ पर इनों ने भी दो different तरीकों से एक ही problem को solve किया है तो जो हमें समझ आ रहा है वो ही solution यूज़ करके देखना है तो यह सारी चीज़े तो हमें समझ आ गई बट क्या इससे हमारी searching skill improve होगी तो इसके लिए हमें point number 4 को समझना पड़ेगा actually यह सारी चीज़े practice and time के साथ improve होती है इसलिए हमें confuse नहीं होना है और सोचते नहीं बैटना है कि हम exactly क्या सर्च करें कौन सा solution यूज़ करें बस यह तीनोट points को अच्छे से समझना है और implement करना है एक चीज़ बहुत important है जो हमें हमेशा धहन में रखनी चाहिए अगर आप खुद से जितना ज़्यादा सर्च करोगे उतना ज़्यादा आपकी सर्चिंग स्किल इंप्रू होती जाएगी तो keep searching and keep learning